आज आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी मेड इंडिया खबर सामने लेकर के आए हैं, तो इस वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइएगा। बड़ी खबर यह है कि भारत में अब मेड इन इंडिया containers की सप्लाई शुरू हो चुकी है। CONCOR यानी कि container corporation of India की रिपोर्ट के मुताबिक CONCOR ने हाल ही में 32 यानी कि 32 नए मेड इन इंडिया containers की डिलीवरी ली है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि ये कॉन्ट्रैक्ट सिर्फ 5 महीने पहले पुराना है, जहां पर CONCOR ने भावनगर की एक कंपनी को लगभग 10,000 कंटेनर्स को मैन्युफैक्चर करने का कॉन्ट्रैक्ट सौंपा था। कंपनी का नाम है अवान कृपा प्राइवेट लिमिटेड। और फाइनली 32 कंटेनर्स की सप्लाई की जा चुकी है। भारत की छोटी शुरुआत है, लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा कि आज भारत के अंदर काफी बड़े स्केल पर चाइना से कंटेनर्स को इंपोर्ट किया जाता है, जिससे हमारा जो ट्रेड है वो काफी ज्यादा महंगा हो रहा है। इसलिए देश के अंदर कस्टम ड्यूटी पर भी इफेक्ट पड़ता है। लेकिन गवर्नमेंट ने इन सारी चीजों को एनालाइज किया और डिसाइड किया गया कि भारत के अंदर अब मेड इन इंडिया containers को मैन्युफैक्चरिंग पर बढ़ावा दिया जाए। और गवर्नमेंट का टारगेट है कि अगले 10 सालों में भारत के अंदर जो भी कंटेनर्स इंडस्ट्री है उसको काफी बड़े स्केल पर ऊपर ले जाया जाए और भारत की जो निर्भरता है दूसरे देशों पर उसको कंप्लीटली खत्म कर दिया जाए। और न सिर्फ यहाँ पर प्लानिंग को तैयार किया गया है, बल्कि इसके ऊपर काम भी किया जा रहा है। कुछ दिनों पहले ही देश की दिग्गज कंपनी टाटा स्टील भी अब कंटेनर मैन्युफैक्चरिंग की इंडस्ट्री में शामिल हो चुकी है, जहां पर रिपोर्ट्स के मुताबिक टाटा स्टील भारत की वो पहली कंपनी बन चुकी है जिसे BIS यानी कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का लाइसेंस दिया जा चुका है स्ट्रक्चरल वेदर रेजिस्टेंस स्टील के कंटेनर्स को बनाने के लिए। ये सभी बहुत ज्यादा कॉस्टली कंटेनर्स हैं जिन्हें भारत में काफी लंबे समय से इंपोर्ट किया जा रहा है। ये ऐसे एडवांस कंटेनर्स हैं जिन्हें अगर पेंट भी ना किया जाए तब भी ये हर तरह की वेदर कंडीशन में सर्वाइव कर लेते हैं। और फाइनली ये कंटेनर मैन्युफैक्चरिंग कॉन्ट्रैक्ट भी टाटा के हाथ में जा चुका है। टाटा अगले 3 से 4 महीनों के अंदर इन कंटेनर्स को बनाने का काम शुरू कर देगी और बहुत जल्द उनकी टेस्टिंग के प्रोसेस को भी शुरू किया जाएगा। भारत में शुरू हुई कंटेनर मैन्युफैक्चरिंग के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।